एक तरफ जहां यमन के हूती ने इसराइल के तेल अविव में ट्रोन अटेक करके नितनियाहु को बड़ा दर्द देने का काम किया है वहीं दूसरी तरफ लेबनान का हिजगुला इसराइल के लिए एक ऐसा नासूर बन गया है जिसका घाव दिन बादिन बढ़ता ही जा रहा है और वो समूचे उत्री इसराइल को अपनी चपेट में ले रहा है हिजगुला के हमलों ने उत्री इसराइल को एक वीरान खंडर में तबदील कर दिया है और पूरे 24 घंटे हिजगुला के ड्रोन इस इलाके में मनरा रहे हैं और जैसे ही इसराइली सेना इस इलाके में कोई हलचल करती हुई दिखाई देती है वैसे ही हिजगुला के ये ड् उसके उपर आग बरसाने लगते हैं और इन हमलों के बीच एक बार फिर से हिजबुला ने उत्री इसराइल को दहला कर रख दिया है हिजबुला ने सिलसले वार तरीके से इसराइल की कई सेन्ने चौकियों पर बंबारी की है हिजबुला का कहना है कि उसने 18 जुलाई को 2 बच कर 44 मिनट पर खादाब यरीन साइट पर IDF द्वारा हाल ही में लगाए गए जासुसी उपकरणों को निशाना बनाया गया और इसके ठीक बाद मेतुला सेटलमेंट पर भी IDF के कई जासुसी उपकरणों को उड़ा दिया गया यहां पर हिजबुला ने गाइडेड मिसाइल से एक बड़ा हमला किया है जो सीधे IDF के बेस पर जाकर लगी और इस हमले के बाद चार बज कर दो मिनट के आसपास हिजबुला ने बिरकत रिशा और अल राहेब सेन्ने चोकियों पर बुरकन रॉकेट की जड़ी लगा दी जिसकी वज़ा से इन दोनों ही चोकियों पर आग लग गई इन हमलों के बीच हिजबुला का ये भी दावा है कि उसने कफार चौबा हिल्स और रुषत अल आलाम साइट पर रॉकेटों से हमला किया है साथ ही हदा ब्यारीन साइट पर एक एंटी टैंक मिसाइल से मेरकावा टैंक को भी उड़ा दिया लेकिन इन हमलों के बीच इसरायल को सबसे बड़ा जट का फाइलॉन बेस पर लगा जहां पर अभी तक हिजबुला ने हमला नहीं किया था लेकिन इस बार हिजबुला ने ड्रोन का एक पूरा जट था इस बेस पर दाग दिया जिसकी वज़ा से फाइलॉन बेस पर IDF को भारी नुकसान हुआ है आपको बता दे कि फाइलाउन बेस पर IDF की 210 वी ब्रिगेड का हैड़क्वाटर और वेरहाउस है हिजबुला का कहना है कि फाइलाउन बेस पर IDF ने पोजीशन ले रखी थी और यहाँ पर कई अधिकारी और सैनिक भी तैनात थे हाला कि इस हमले में IDF को कितना नुकसान हुआ है इस बात का कोई खुलासा नहीं हुआ है लेकिन हिजबुला ने ये जरूर कहा है कि उसके इस हमले ने अपने टार्गेट को हासल किया है और इस हमले के बाद हिजबुला ने अलमजर साइट पर भी बुरकन रॉकेट से सीधा हमला किया और जैसे ही ये हमला हुआ इसके ठीक बाद यारा सैटलमेंट में IDF द्वारा बनाए गए वेस्टन ब्रिगेट के नए हैटकौर्टर पर भी हिजबुला ने काई ड्रोन अटेक किये हिजबुला का दावा है कि उसने इस हमले में इसराइली पोजीशन और अधिकारियों को निशाना बनाया वही इन हमलों को लेकर इसराइली मीडिया का कहना है कि रोश पिना और हाजोर हगलीलित सेटलमेंट पर दो हवाई टारगेट्स को एर डिफेंस सिस्टम इंटरसेप्ट नहीं कर पाया जिसकी वज़ा से मेतुला समेथ इन इलाकों में आग लग गई और के लाया जिस्टम ऑालबस में आग बहुता हैं इन इलाकों में आगए टुफ घुटा इचार को एम सेटलमेंट आगे पी,बहू नहीं है कि आगे लागे आगे बहुता है